समस्या है? चार सालों से कीमतें क्यों नहीं बढ़ी हैं? घटतौली भी मुद्दा है, ब्याज भी नहीं मिलता, समय पे भुगतान भी नहीं आ रहा है। कारण आप क्या मानते हैं इसके पीछे?
देखिए, आज केंद्र सरकार ने पाँच रुपया FRP बढ़ाया है और ये घोषणा भी हुई है थोड़ी देर पहले। तो मैं बता दूं कि FRP जो है इसको हिंदी में कहते हैं उचित एवं लाभकारी मूल्य, मतलब फेयर एंड रिमुलेटिव प्राइस। ये उन राज्यों में लागू होता है जहां पर सरकारें एसएपी नहीं घोषित करती, स्टेट गवर्नमेंट कोई अलग प्राइस नहीं घोषित करती। पंजाब, हरियाणा, UTTAR PRADESH, उत्तराखंड और एक दो स्टेट हैं जो गन्ने के सर्वाधिक उत्पादन करते हैं ये इलाके, और यहाँ पर राज्य सरकारें अपना एसएपी यानी कि स्टेट और एडवाइजरी प्राइस, राज्य परामर्शी मूल्य एसएपी घोषित करती हैं, तो वहाँ FRP के लिए बहुत जगह नहीं बचती। FRP उस दिशा में दिया जाता है जब एक कुंतल गन्ना पर 10 किलो चीनी रिकवरी चीनी मिल को आती हो, तब वो लागू होगा, देय होगा। जबकि UTTAR PRADESH में एक कुंतल गन्ना पे करीब 12 किलो चीनी आ रही है। गन्ने मूल्य पे मैं आऊँगा, उससे पहले एक जानकारी आपको बताऊं कि ये जो लखनऊ में शुगर केन इंस्टीट्यूट है लखनऊ का, ये जो शोध संस्थान है, ये कहता है कि UTTAR PRADESH में 280 रुपया कुंतल गेहूं पैदा करने पे खर्चा आता है, इसका रिसर्च है। सहारनपुर का जो गन्ना अनुसंधान संस्थान है वो कहता है कि 300 रुपया कुंटल गन्ना पैदा करने में खर्चा आता है। पंजाब की यूनिवर्सिटी का जो शोध है वो 344 रुपया प्रति कुंटल बताता है कि गन्ना पैदा करने में खर्च होता है।
हम्म। जी।
ये सरकारें मानती हैं, इनके अपने संस्थान हैं। तब आप गन्ना मूल्य नहीं बढ़ा रहे हैं 4 साल से, अब हो सकता है चुनाव आ रहा है इस साल, 10 5 20 रुपया इकट्ठे बढ़ा दें ये। तो ये सब सरकारों का स्टाइल क्या है कि जब चुनाव आए तब जो पहले तरसा के रखो, और जब एकदम ये आज ही जाए जाए तब इनको इकट्ठे पिला दो और ये कह दो हमने ये किया चुनाव। असल में सरकार जानती है कि जनता की मेमोरी बड़ी छोटी है, पहले दे देंगे तो ये भूल जाएंगे और चुनाव के वक्त जब बांटेंगे तो ये इनको याद रहेगा, क्योंकि हाँ, रहमत जो है वो देर से, देर, देर से मिलनी चाहिए।
जी। समय पर मिला। हम्म।
आज एक बहुत अच्छी बात है कि UTTAR PRADESH में कई बार मंत्री रहे नसीमुद्दीन सिद्दीकी साहब, गन्ना मंत्री रहे, वो बैठे हैं BHARat SAMACHar की डिबेट में। मैं उनका बहुत सम्मान करता हूं हृदय से।
उनकी तरह के, उनके चरित्र के नेता आज UTTAR PRADESH में कम हैं। वो उच्च कोटि के चरित्र के एक नेता हैं जितना मैं जानता हूं, और जीवन में जो उन्होंने कहा है उस पर वो कायम रहे हैं। तो सिद्दीकी साहब का बहुत स्वागत है BHARAT SAMACHAR पर। और उनकी कई बातें, चूंकि वो गन्ना मंत्री रहे तो बहुत सारी बारीकियां जानते हैं। वो हिंदुओं के तमाम सारे वेद शास्त्र उनको कंठस्थ हैं और बहुत लंबी राजनीति रही है, विधायक, विधानसभा, विधान परिषद, मंत्री, तो वो किसान का दुख दर्द वो अच्छी तरह से समझते हैं और देखते आए हैं।
जी।
दूसरी बात ब्रजेश जी कि यूपी में 315 रुपया कुंटल है, 2017 से रेट नहीं बढ़ा। किसान डीजल का रेट बढ़ गया, बिजली का रेट बढ़ गया, मजदूरी का रेट बढ़ गया, ढुलाई का रेट बढ़ गया, खा, खाद का रेट बढ़ गया, कीटनाशक का रेट बढ़ गया। कोराजिल एक कीटनाशक दवाई आती है, ये पहले 1610 रुपए की आती थी, अब 1925 रुपए की हो गई। ये गन्ना के खेत में कीटनाशक डाला जाता है कोराजिल, इसका भी दाम बढ़ गया। सारी लागत बढ़ गई, लेकिन किसान का लाभकारी मूल्य या, या कहिए जो उसको मिलना चाहिए पैसा, वो नहीं बढ़ रहा है। आज बात आती है कि UTTAR PRADESH किसानों का प्रदेश रहा है, खेतीबाड़ी होती है। जवाहरलाल नेहरू, चौधरी चरण सिंह, महेंद्र सिंह टिकैत, राकेश टिकैत, चंद्रशेखर, अटल बिहारी वाजपेयी, गोविंद बल्लभ पंत, मुलायम सिंह यादव, कल्याण सिंह, सब तो इसी UTTAR PRADESH के रहे हैं और सब किसान के ही बेटे रहे हैं। आज इस तरह से किसानों की दुर्दशा, उन पर महंगाई की मार, अगर सरकार नहीं चेतेगी तो कब चेतेगी? बहुत सारी बातें रहती हैं कहने को, लेकिन चूंकि वक्त की एक सीमा है, UTTAR PRADESH नहीं पूरे देश को इंतजार है कि गन्ने का मूल्य बढ़ाया जाए। बातें अलग-अलग ढंग से लोग कहते हैं, लेकिन मैं खाली सीधे सवाल करता हूं कि हमारे आपके जीवन में सिगरेट पीना जरूरी नहीं है, लेकिन सिगरेट बनाने वाली कंपनी बहुत मालामाल होती है।
जी।
हमारे आपके जीवन में शराब पीना जरूरी नहीं है, लेकिन शराब बनाने वाली फैक्ट्रियां करोड़ों अरबों हजारों करोड़ कमाती हैं, मालामाल है उनके मालिक। लेकिन इस देश का दुर्भाग्य है कि खाना सबकी जरूरत है, हर आदमी खाता है, लेकिन उसको पैदा करने वाला बेहद गरीब है, अभाव में है, हर दुनिया के हर शख्स का पेट भरता है, लेकिन उसके जीवन में ना कोई सुविधा है, सुख है, ना पैसे का कोई भंडार है।
जी।
एक तार्किक बात मैंने कही है, बाकी तो लोग जिनकी जहां व्यवस्था गुजरेगी वहां वो देखेंगे। सरकारें एक दूसरे पर इसका दोषारोपण करती हैं, उसमें नहीं जाऊंगा, लेकिन आज इतना कहूंगा कि किसान का बेटा हूं, माटी से प्यार करता हूं और मिट्टी में माँ है और माटी का तिलक लगाता हूं, तो चार लाइन सुनिएगा।
कि किसान खेत में कैसे कैसे काम करता है और कैसे कैसे चीज़ें उसके सामने आती हैं कि सर पर बांधे कफन, रात के अंधेरे में खेतों में जाता हूँ और भूतों से नहीं डरता, इंसानों से मात खाता हूँ। और झूठे वादे सरकार के और साहूकार के बढ़ते कर्जे और मुद्दत से कई गुना ज़्यादा ब्याज चुकाता हूँ।
जी।
बहरहाल कि मैं रोज आप तक ताज़ा दूध सब्जी पहुंचाता हूं, आप हमेशा मोल भाव करते हैं, कम रुपया देते हैं। मैं मुस्कुराता हूं, कभी गुस्सा नहीं करता हूं, चिल्लर पैसा छोड़ देता हूं, डरता हूं कि साहब आपके सामने मेरी क्या औकात है। तो मैं किसान का बेटा हूं, माटी से प्यार करता हूं।
बहुत बहुत शुक्रिया वीरेंद्र जी, आपने कम शब्दों में बहुत बड़ी बात, उस वेदना को प्रकट किया आपने जो वाकई हमारे किसान भाइयों की है। अनुराग शर्मा जी, आपने डिबेट में मौजूद सभी पैनलिस्ट की।